चलिए तो सभी लोग जुड़ जाएंगे क्योंकि आज percentage का फर्स्ट क्लास है, यानी प्रतिशत आज चालू हुआ है, यानी आज चालू होगा, हुआ नहीं, होने वाला है, यानी percentage का ये फर्स्ट वीडियो है। और डेली आपको मॉर्निंग में सात बजे वीडियो मिलेगा और इस वीडियो से ना आपको बहुत हेल्प होने वाला है, ठीक है। तो आप एक चीज तो समझ लीजिए कि अगर आप डेली इस वीडियो को देखते हैं इस चैनल पे, ठीक है, तो आपको आने वाला समय में मैथ का एक बेहतर कंसेप्ट मिल जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं मैथ का percentage, यानी आज percentage का पहला क्लास है, सब लोग को देखना है क्योंकि आज percentage का एकदम जीरो लेवल का क्लास होगा, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सबको पता है कि आज क्या होने वाला है, percentage, percentage बहुत लोग पढ़े भी होंगे, बहुत सिंपल सा चीज है, लेकिन समझना है। प्रतिशत नाम है प्रतिशत हिंदी में। सबसे पहले आपके मन में आएगा कि what is percentage, प्रतिशत क्या है। तो मैं आपको समझाऊं, ये जानना बहुत जरूरी है कि प्रतिशत क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि प्रतिशत के जो नाम है ना उसको आप गौर से देखिए। प्रति मतलब एक, प्रति मतलब एक, प्रति मतलब एक, शत मतलब सौ, एक सौ, यानी ना प्रतिशत का सिंपल अगर मतलब आप देखेंगे तो प्रतिशत का मतलब हुआ कि किसी भी हिसाब किताब को अगर कितना पर, एक पर नहीं सौ पर किया जाए तो उसका एक वैल्यू जो होता है वो प्रतिशत कहलाता है। यानी कोई भी हिसाब, कोई भी डाटा, कोई भी बात यदि आप हंड्रेड पर करते हैं तो उसको प्रतिशत कहते हैं, ठीक है। यानी प्रतिशत कहने के मतलब हुआ कि सौ में कितना, ठीक है, परसेंट। तो प्रतिशत का मतलब कोई भी हिसाब किताब जो सौ पर करते हैं वो प्रतिशत है, डिफिनीशन से मतलब नहीं है, लेकिन मतलब अब है। प्रतिशत को ना, ये जो प्रतिशत आपने लिखा है इसको ना डिनोट किया जाता है ऐसे, ये प्रतिशत का सिंबल है इस टाइप से, आप समझेंगे, ये ऐसे और एक बूंदा इधर, एक बूंदा इधर, ये है प्रतिशत। इतना बड़ा वर्ड न लिख के आप ऐसे लिख देंगे, ठीक है। समझिएगा ध्यान से, एकदम छोटा छोटा चीजें बताएंगे। समझिए प्रतिशत का मतलब क्या होता है। जैसे अगर मैं बोलूं कि एक रुपया मेरे पास है, एक रुपया, एक रुपया, अच्छी बात है, एक रुपया सब सब सब, सब लोग समझते हैं। लेकिन अगर इसी को परसेंट में बोलना होगा ना तो एक परसेंट नहीं बोलेंगे, एक परसेंट मतलब बहुत कम हो जाएगा। एक रुपया मतलब पूरा एक रुपया, एक काम मतलब पूरा एक काम। उसी को परसेंट में बोलना है तो एक रुपया के मतलब सौ परसेंट, यानी सौ प्रतिशत मतलब पूरा।
इसका मतलब यह है कि सर एगो सिंपल नंबर होता है और एक प्रतिशत में नंबर हो रहा है, दो को नंबर है दुनिया में, एक सिंपल नंबर एक प्रतिशत में नंबर। अर्थात दो रुपया, तीन रुपया, दस रुपया, दस हजार, कुछ भी आप बोलते हैं, सिंपल है बोलते हैं। तो ये तो एक रुपया है जो सब लोग समझते हैं, और इसी दो को परसेंट बोलेंगे तो दो परसेंट। तो ऐसा नहीं कि दो रुपया दो परसेंट बराबर है, ऐसा नहीं होगा। ये दो रुपया कुछ और है और दो परसेंट बहुत कुछ और है, तीन रुपया कुछ और है और तीन परसेंट बहुत कुछ और है। मतलब ये नंबर को डायरेक्ट आप percentage में बोलेंगे तो अलग अलग चीज हो जाएगा, ठीक है। तो एक रुपया मतलब सौ परसेंट, इसका शाब्दिक अर्थ यह हुआ कि सौ परसेंट कहने का मतलब कि हम अगर हम लोग बोलचाल की भाषा में नहीं बोलते हैं एकदम सौ परसेंट गारंटी है कि काम होगा, हम लोग बोलते हैं। जैसे कि अगर पूछ दिया जाए कि आज कौन सा दिन है, अब बोल देते हैं कि चलो भाई आज संडे है। अगर सच में संडे तब क्या बोलते हैं, हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि आज संडे है, मतलब प्योर संडे है, ठीक है। बात को समझिए, सौ परसेंट का मतलब पूरा एक काम, पूरा फिक्स काम, एक काम को सौ परसेंट बोलते हैं। तो सौ परसेंट का वही मतलब है जो एक रुपया का मतलब है, यानी एक फ्रैक्शन में अगर एक बुलाता है तो percentage में सौ परसेंट बुलाएगा, ठीक है। अगर ऐसे नंबर में हम आधा बोलेंगे एक बटा दो, तो percentage में पचास परसेंट बोलाएगा। नहीं बोलता है कोई काम के आधा होने का संभावना है तो कोई आदमी बोलता है कि फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चलेगा, मतलब पचास परसेंट, पचास परसेंट। तो ये है percentage का थोड़ा छोटा छोटा बात। यहां से आपने ये देखा होगा कि सर ये आपने एक को बोला कि सौ परसेंट, एक बटा दो को बोला पचास परसेंट, तो ये एक क्या है, ये फ्रैक्शन है। अभी तो फ्रैक्शन नहीं है, लेकिन ये फ्रैक्शन इसके बटा में ऑन कर देंगे हो जाएगा, ये फ्रैक्शन है और ये सौ परसेंट पचास परसेंट percentage वैल्यू है, percentage है। तो आपके मन में आएगा कि सर दो बात हो रहा है, बात को गौर कीजिएगा, एक सिंपल फ्रैक्शन फिर percentage, percentage सिंपल फ्रैक्शन। यानी आज की क्लास में हम लोग समझने वाले हैं यही चीज कि फ्रैक्शन को percentage में कैसे बदले, कि आपने एक बटा दो को पचास परसेंट कैसे बोला। अगर कहीं सर एक बटा तीन आ जाएगा तो उसको परसेंट में क्या बोलेंगे, ठीक है। जैसे आप एक को हंड्रेड परसेंट बोला, एक बटा दो को पचास परसेंट बोला, उसी प्रकार एक बटा थ्री को क्या बोलोगे, फिर एक बटा फोर को क्या बोलोगे। अर्थात यानी जो आपसे फ्रैक्शन जो वैल्यू है, यानी भिन्न में जब कोई क्वेश्चन रहेगा तो प्रतिशत में पूछ सकता है, ठीक। और दूसरा क्वेश्चन हुआ कि अगर प्रतिशत में है तो फ्रैक्शन में पूछ सकता है। अर्थात percentage का सबसे बेसिक और सबसे इजी क्लास अभी होने वाला है और उसमें आप सीखने वाले हैं एक प्रतिशत को कैसे फ्रैक्शन में चेंज करते हैं और एक फ्रैक्शन को कैसे percentage में चेंज करते हैं, ठीक है। तो हेडिंग लगाएंगे, सबसे पहला दो चीज है, इसमें से आपको अभी बेसिक समझाए हैं। तो सबसे पहला हेडिंग होगा हम लोग का, क्या हेडिंग होगा, percentage, percentage चेंज इन फ्रैक्शन। माने हम लोग यह सीखने जा रहे हैं कि percentage को पहले सीख रहे हैं कि percentage को ना, सिंपल सा चीज कि percentage को फ्रैक्शन में कैसे बोलेंगे। जैसे कहीं अगर ये लिखा रहे सौ प्रतिशत, कहीं लिखा रहे पचास प्रतिशत, कहीं लिखा रहे बीस प्रतिशत, कहीं लिखा रहे तीस प्रतिशत, कहीं लिखा रहे चालीस प्रतिशत। बोलिए ये किस चीज में दिया है? तो बोलेंगे सर ये तो प्रतिशत में दिया है। तो प्रतिशत में दिया है तो एक ही चीज में बदलेंगे, वो है फ्रैक्शन। यानी सर ये दिया जो है percentage में, प्रतिशत में दिया है, अब इसका फ्रैक्शन वैल्यू बताना है। तो मैं आपको बताऊं, प्यार से समझिएगा कि जब भी आपको percentage दे अर्थात प्रतिशत दे और उसका फ्रैक्शन वैल्यू पूछे ना, कुछ मत कीजिए, एक नया चीज सीखिए आज। ये प्रतिशत को हटाना है तब ना फ्रैक्शन में आएगा। ये प्रतिशत में कैसे है, कैसे आप जाने कि प्रतिशत में, क्योंकि यहाँ ये प्रतिशत का सिंबल लगा हुआ है, प्रतिशत का सिंबल लगा हुआ है। तो आज जान लीजिए कि अगर प्रतिशत को हटाना है, क्या बोले, प्रतिशत यानी percentage को हटाना है तो बट्टा में सौ लाना है। क्या बोले, अगर प्रतिशत को हटाना है तो बट्टा में सौ लाना है, अर्थात ये सौ परसेंट है, सौ percentage हटाना चाहते हैं तो बट्टा में सौ को ले आइए, क्योंकि हम लोग सीख चुके हैं कि प्रतिशत का सिंबल हटाना है, percentage का सिंबल हटाना है तो सौ नीचे लाना है, नीचे सौ लाए, कट गया, वन आया, नो डाउट। कहीं किसी एकदम बोले ना कि दूध पीने वाला बच्चा भी बैठ कर आराम से देखेगा ना, उसको भी आ जाएगा। इतना छोटा छोटा बात ही करते हैं। थंबनेल पे ही लिखा हुआ है जीरो लेवल से लेकर एग्जाम लेवल तक, no hero level, only exam level. Okay, चलिए तो आगे बढ़े। पचास परसेंट लिखा हुआ है तो फिर पचास के पचास लिखे और प्रतिशत हटेगा तो बट्टा में सौ आएगा, एगो शून्य से एगो शून्य, पांच दूनी के दस, अर्थात आया वन बाई टू। कोई डाउट? No doubt. आइए बीस प्रतिशत, तो बीस और प्रतिशत हटाना है तो बहुत देर पहले बोले हैं कि सौ नीचे लाना है, माने सौ से भाग देना है, एगो शून्य से एगो शून्य, दो से पांच मतलब, अर्थात आया ऊपर वन नीचा पांच, यानी बीस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू हुआ वन बटा फाइव। ओके, तीस परसेंट तो तीस, अब प्रतिशत हटाना है तो बटा में सौ, शून्य से शून्य खत्म, आया तीन बटा में दस।
चालीस प्रतिशत लिखा हुआ है तो चालीस और प्रतिशत हटाना है तो बटा में सौ। आप बोलेंगे सर इतना इजी को आप इतना देर से बता रहे हैं, हम बोलेंगे कि नहीं, सिखाना है न कि पढ़ाना है। पढ़ने के लिए बहुत सारा चैनल जाके आप पढ़ सकते हैं, लेकिन सीखने के लिए यहाँ आना होगा, ठीक है। चलिए यहाँ तक कोई दिक्कत तो नहीं होना चाहिए, बहुत सिंपल सिंपल बात की है तो दिक्कत कहाँ से होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, मेरे ख्याल से नहीं होना चाहिए। सर ये तो बहुत सिंपल सा नंबर आपने लेके कि दस, सौ परसेंट, पचास परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट, वो आपने फ्रैक्शन में बदलना सिखा दिया। लेकिन सर जब क्वेश्चन इतना सिंपल ना हो, क्वेश्चन ऐसे हो सोलह सहित दो बटा तीन परसेंट, इसको फ्रैक्शन बोले। क्वेश्चन हो ग्यारह सहित एक बटा नौ परसेंट, ये भी तो percentage में है, लेकिन अब बड़ा सिंपल नहीं है, अब थोड़ा अजीब गरीब है, टेंशन नहीं लेना, सब बनेगा सब। चौदह सहित दो बटा सात परसेंट, तैतीस सहित एक बटा तीन परसेंट, इसको कैसे बनाएंगे सर? हम बोलते हैं कि बनेगा और अच्छे से बनेगा, लेकिन इसके लिए आपको क्या करना है बताइए? आपको आराम से इत्मीनान से देखना है। देखिएगा ध्यान से, जो चीज इधर रूल था ना कि प्रतिशत को हटाएंगे तो बटा में सौ लाएंगे, वही रूल यहाँ भी है, लेकिन उससे पहले यहाँ कुछ करना होगा। यहाँ पे ना बहुत अच्छा से सिंपल सिंपल नंबर था, यहाँ भी वही है, बस थोड़ा सा ना ये पूर्णांक पूर्णांक में दे दिया है। तो अगर बच्चा को ना थोड़ा सा भी पूर्णांक का जानकारी होगा, सर आवाज चेक करते रहिएगा, थोड़ा सा भी पूर्णांक की अगर जानकारी होगा तो हो जाएगा, लेकिन नहीं है कोई बात नहीं, हम सिखा रहे हैं, आराम से सीखेगा। पूर्णांक तोड़ने आता है, अगर नहीं आता है तो मेरे साथ आइए। दो पूर्णांक अगर दो बट्टा पांच लिखा हुआ है, इसको कैसे तोड़ेंगे? बहुत सिंपल, इसको कैसे तोड़ेंगे ध्यान से सुनिएगा। इसको ऐसे तोड़ते हैं, ये जो होता है ना दो गुने पांच, ये पांच ये दोनों गुना हो जाता है और ऊपर वाला दो ऐड होता है, नीचे वाला नीचे रह जाता है। पाँच गुना दस दो बारह बटा पाँच ऐसे होता है। इसमें इसमें मल्टीप्लाई हो जाता है तो पाँच गुना दस और ये ऐड हो जाता है तो दस दो बारह, और बट्टा वाला बट्टे में पाँच, यानी बारह बटा पाँच। बोलेंगे सर ये तो हम बचपन में सीख लिए थे, लेकिन आप भूल गए होंगे, मेरा ये है कि आप भूल गए होंगे इसलिए बता रहे हैं। ऐसा नहीं कि आपको नहीं आ रहा है, आपको आ रहा है, आपको बहुत कुछ आ रहा है, लेकिन मेरा काम है कि हर एक चीज बता देना कि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। चलिए अब वही चीज है, तो पहले ना हम परसेंट हटाने से पहले अपना लिपट लेते हैं ये पूर्णांक वाला से। तो बोलिए क्या सीखे हैं, ये दोनों का मल्टीप्लाई इधर ऐड, तो सोलह तिया अड़तालीस और दो पचास, सात पचास बटा में कितना तीन परसेंट। अब तो सर ठीक हो गया, पचास बटा तीन, और जस्ट अभी हम लोग ने पढ़ के आया है कि प्रतिशत हटेगा तो बटा में क्या आएगा सौ, हंड्रेड।
देखिए पचास दूना के सौ, ऊपर न कुछ हो तो वन और नीचे तीन दूना छह, यानी वन बाई सिक्स। यानी अगर कहीं सोलह सहित दो बटा तीन प्रतिशत लिखल है, इसका फ्रैक्शन में वैल्यू है वन बाई सिक्स। एकदम बेसिक क्लास है, सबको आना चाहिए। ग्यारह सहित एक बटा नौ परसेंट है, यानी ग्यारह पूरा पूरा एक बटा नौ परसेंट। इसको कैसे सोल्व करेंगे? तो पहले हम इससे लिपटेंगे, इससे ग्यारह नमा निन्यानवे, निन्यानवे एक सौ, सौ बटा में नौ परसेंट। और अब हम बोलेंगे कि प्रतिशत को हटाना है तो बटा में सौ लाना है, अर्थात सौ बटा में नौ परसेंट हटेगा तो बटा में फिर से सौ, सौ से सौ भगवान के प्यारे ऊपर वन बटा नाइन। बोलिए समझ आया कि नहीं आया? आया? आया ही होगा, बहुत सिंपल है। इसको बोलिए चौदह सहित दो बटा सात परसेंट को आप बोलेंगे कि सर पहले तोड़ते हैं, चौदह सते अंठानवे या दो सौ, यानी ऊपर सौ नीचा सात प्रतिशत के प्रतिशत। अब बदल लेंगे सौ बटा में सात, और देखिए प्रतिशत हटेगा तो बटा में सौ आएगा, आ गया सौ से सौ खत्म, यानी वन बाई सेवन। कोनो दिक्कत है देख लेंगे, नहीं ना? चलिए बहुत अच्छी बात। आइए नीचे आइए, तैतीस सहित एक बटा तीन परसेंट, इसको बोलिए तोड़ेंगे तैतीस तिया निन्यानवे, निन्यानवे एक सौ, यानी सौ बटा तीन परसेंट, परसेंट हटेगा तो बटा में कितना सौ, यानी वन बाई तीन आंसर। तो अभी आपने देखा बहुत सिंपल सा चीज देखा, क्या देखा भाई ध्यान दीजिएगा। अभी आपने देखा कि प्रतिशत को चेंज किए कथी में, फ्रैक्शन में। तो अब जस्ट आप बोलेंगे कि सर बहुत इजी है, अगर हमको कोई प्रतिशत में देगा ना तो फ्रैक्शन में बहुत इजी से चेंज कर लेंगे, बटा में हंड्रेड ला ला के हम बोलेंगे ओके नो प्रॉब्लम। अब बोलिए कोई भी प्रतिशत में देगा तो उसको फ्रैक्शन में चेंज कर लेंगे ना, इजी है। ऐसा नंबर देगा तो बहुत इजी है, ऐसा देगा तो ऐसे तोड़ लेंगे, तोड़ लेंगे। आज आपने ये सीखा। अब दूसरा हम लोग सीखने वाले हैं कि अगर कभी फ्रैक्शन में दे तो उसको प्रतिशत में कैसे चेंज करेंगे। ओके चलिए तो स्टार्ट करते हैं, ध्यान दीजिएगा। तो इसको स्लाइड को चेंज कर देते हैं, एक बार स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप अगर चाहे तो। आइए मार्केट में आइए, देखिए अब होगा fraction, fraction change in percentage. Fraction को, फ्रैक्शन को कथी में चेंज करना है, percentage में। ठीक, कैसे करेंगे ध्यान से समझिएगा। फ्रैक्शन देते हैं पहले, पहले फ्रैक्शन देते हैं। पहला फ्रैक्शन दे दिए वन, दूसरा दे दिए वन बाई टू, तीसरा दे दिए वन बाई थ्री, चौथा वन बाई फोर, फिर वन बाई फाइव। ठीक है, बोलिएगा ये कथी में दिल है? फ्रैक्शन में। सर कैसे जाने? क्योंकि इसमें प्रतिशत नहीं लगा हुआ है, मतलब ये फ्रैक्शन में है, मतलब भिन्न में है। किस चीज में बदलना है भाई? percentage में। इससे पहले percentage हटाना था, इस बार percentage को लाना है। तो हटाने के लिए सौ से डिवाइड किए थे, तो लाने के लिए सौ से मल्टीप्लाई करना होगा। क्या बोले सुनिएगा, percentage जो था उस समय हटाना था तो आपने सौ से डिवाइड किया था, इस बार खुद percentage लाना है माने percentage में बदलना है तो सौ से मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक, देखिएगा एक है तो एक, और परसेंट में लाना है इसलिए सौ, और जैसी सौ से गुना करेंगे ना एगो अपना मन से लटक जाएगा ये लटकन परसेंट का, ये न लटकेगा तो गलत हो जाएगा, ये लटकेगा तब ना फिर हटाएंगे तो बटा में सौ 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 कैंसिल, वन के वन रह जाएगा। बात को समझिएगा। फिर देखिए तो आ गया सौ परसेंट, एक बटा दो है तो एक बटा दो। अब बोलिए percentage में लाना है, अगर प्रतिशत में बदलना है तो कितना से गुना करना होगा? प्रतिशत में अगर लाना है तो सौ से गुना करना होगा। सौ से गुना कर दिए, क्या मतलब कटेगा? दो से पचास, अर्थात पचास प्रतिशत। कोनो दिक्कत? नो नो सर, कोई दिक्कत नहीं, बहुत इजी, बहुत इजी। एक बटा तीन है सर, इसको बताइए ना, एक बटा तीन है तो एक बटा तीन लिखे, और परसेंट में बदलना है तो मास्टर साहब ने बताया है कि सौ से गुना करो, और सौ से गुना करें या ये वाला चिन्ह न दिए तो रंग हो गया, दे दिए, दे दिए। अब बोलिएगा कि सौ बटा में तीन प्रतिशत, किसी को अगर मन हो जाएगा तो भाग दे देगा, भाग देगा कैसे लिखेगा? हाँ ये भी सिखाना होगा हमको लगता है। सौ बटा तीन है प्रतिशत है। अब बच्चा को इसको भी सीखना है तो सीखिए मेरे साथ एक बार। कैसे? ये सौ हुआ, ये ऐसे, ये ऐसे, सौ में तीन से डिवाइड करना है, कितना से? तीन से। आवाज ठीक है? सौ में तीन से डिवाइड करना है, कीजिए मेरे साथ, तीन तिया के नौ, एक शून्य दस, तीन तिया के नौ एक, ऐसे आया। तो कैसे लिखाता है देखिए, जो बटा में है बेचारा तीन, वो तीन बटे में रह जाता है।
और जो भागफल होता है ना वो आगे चल जाता है, तो तैतीस चल गया आगे, और जो शेष होता है ना नीचा जो सबसे ऊपर चल जाता है, ये अर्थात आ गया तैतीस सहित एक बटा तीन परसेंट, यानी सौ बटा तीन प्रतिशत को बोल सकते हैं तैतीस सहित एक बटा तीन परसेंट। कैसे, जो आपको वहां सिखा दिए। अब एक बटा चार है तो एक बटा चार प्रतिशत में बदलना है तो कैसे गुना, सौ से, परसेंट में बदलना है तो सौ से गुना करना ही पड़ेगा, यानी चार से पच्चीस अर्थात पच्चीस परसेंट। एक बटा पाँच, एक बटा पाँच पुणे हंड्रेड तो हंड्रेड काटेंगे बीस परसेंट। क्या आपको समझ में आया कि कोई भी फ्रैक्शन वैल्यू को प्रतिशत में कैसे बदला जाता है? बोलेंगे बिल्कुल आया, लेकिन रुकिए, अगर आप चाहते हैं कि मैथ से आपको प्यार हो, मैथ में आपका स्पीड बढ़े, मैथ में आप कुछ अच्छा कर पाए, तो आपको ना ये याद मतलब बदल बदल के उतना देर तक नहीं, आपको एकदम बोले और याद होना चाहिए। तो उस प्रकार उसके लिए आपको एक से लेके एक बटा दो, एक बटा तीन, एक बटा चार, ऐसे करके एक से लेके एक से एक बटा तीस तक याद होना चाहिए, और कम से कम एक बटा बीस तक। कितना तक? एक बटा बीस तक। मान लीजिए कोई पूछ दिया कि एक बटा छह के मतलब कितना है, तो बनाने नहीं जाएंगे, सेकेंडों में बोलेंगे, सेकेंडों में। ऐसा आपको बनना पड़ेगा। तो अभी तक जितना हमने बोला कि आपको याद होगा, एक के मतलब बोलिए, एक के मतलब सौ परसेंट और एक बटा दो के मतलब पचास परसेंट बोलिए, और एक बटा तीन के मतलब कितना, तैतीस सहित एक बटा तीन परसेंट। डायरेक्ट फास्ट, एक बटा तीन के मतलब तैतीस सहित एक बटा तीन परसेंट, एक बटा चार के मतलब पच्चीस परसेंट, एक बटा पांच के मतलब बीस परसेंट। उसी प्रकार अब इधर बताते हैं, ध्यान से खाली देखना है कि एक बटा छह का मतलब, एक बटा सात का मतलब, एक बटा आठ का मतलब, एक बटा नौ का मतलब और एक बटा दस का मतलब। सीखिए, आपको पता है कि सर अगर परसेंट बदलना है तो सौ से आप गुना करवे कीजिएगा, हम बोलेंगे बिल्कुल करेंगे। अब बोलिए ये कटेगा तो ऊपर तीन, नीचे ऊपर पचास, नीचे तीन, दूसरे तीन, ऊपर पचास, तो पचास बटा तीन। और अभी हमने सिखाया है तीन यहाँ सोलह तिया अड़तालीस दो, यानी सोलह सहित दो बटा तीन परसेंट, यानी एक बटा छः का मतलब हुआ प्रतिशत में सोलह सहित दो बटा तीन परसेंट। एक बटा सात है तो आप एक बटा सात बोलेंगे, परसेंट में बदलना है तो सौ से गुना करेंगे, फिर इसको हल करेंगे तो आप बोलेंगे नीचा सात है तो सात, कैसे गुना करें चौदह सते अंठानवे दो, यानी चौदह सहित दो बटा सात परसेंट, यानी एक बटा सात का प्रतिशत में वैल्यू कितना हुआ चौदह सहित दो बटा सात परसेंट। ओके, और ये एक बटा आठ है तो एक बटा आठ परसेंट में तो सौ से चार दूना आठ और चार से पच्चीस।
पच्चीस बटा दो परसेंट, तो दो लाना है कितना, पच्चीस, तो बारह दूना चौबीस है एक पच्चीस, यानी बारह सहित एक बटा दो मतलब साढ़े बारह परसेंट, एक बटा आठ का मतलब। भाई एक बटा नौ है तो एक बटा नौ परसेंट में बदलना है तो सौ से गुना, प्रतिशत चिन्ह पक्का आना चाहिए, काटिएगा तो हो जाएगा नौ, ग्यारह नमा निन्यानवे या एक सौ, यानी ग्यारह सहित एक बटा नौ परसेंट। और एक बटा दस है तो एक बटा दस परसेंट में बदलना है तो सौ से गुना, काटिएगा दस दहाई के सौ अर्थात दस परसेंट। यानी अभी हमने आपको एक एक बटा दस तक चला गया है, अभी और आगे बढ़ाएंगे थोड़ा सा, ध्यान से देखिएगा। आज की क्लास में ना आपको इतना करना है मेरे साथ, इतना हर बच्चा को एकदम टन पे याद होना चाहिए। जैसे ही बोले एक बटा नौ, बोलिए ग्यारह सहित एक बटा नौ परसेंट, बोलिए एक बटा दस, बोलिए दस परसेंट, बोलेंगे एक बटा ग्यारह, अभी तो बोले नहीं है तो बोलेंगे तो क्या बोलेगा, ध्यान से सुनिए। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आराम से घर पे बैठ के लिखिए। अगर आप चाहते हैं कि आपका मैथ बेटर हो तो स्पीड बढ़ाने के लिए जो हम बोलते हैं वो करते रहिए। एक बटा ग्यारह आ रहा है, एक बटा बारह आ रहा है, एक बटा तेरह, और आप ना भरते चल जाइए, एक बटा चौदह इधर भरिए आप, एक बटा पंद्रह हो गया, इधर एक बटा सोलह, एक बटा सत्रह, एक बटा अठारह, एक बटा उन्नीस, एक बटा बीस। बोलिए कोई दिक्कत है नहीं ना? आइए परसेंट में बदलना है सर, सब लोग जानता है सौ से मल्टीप्लाई होता है, हम भी जानते हैं आप भी जानते हैं। स्पीड बनाना है कैसे होगा सर, तो ग्यारह बट्टा में ग्यारह, ग्यारह नवा निन्यानवे एक सौ हो गया, यानी नौ सहित एक बटा ग्यारह परसेंट, यानी एक बटा ग्यारह का मतलब नौ सहित एक बटा ग्यारह प्रतिशत। बोलिए कोई डाउट है? देखिए सर कोई डाउट नहीं ना? चलिए एक बटा बारह को बोलिए, एक बटा बारह परसेंट को बदलना है, सॉरी परसेंट में लाना है तो सौ से मल्टीप्लाई करना होगा। सौ से मल्टीप्लाई कर दिए सर, काटिए ना काटने वाला को, चार तिया बारह और चार से पच्चीस, पच्चीस बटा तीन, तीन तो तीन, तीन अठे चौबीस एक, यानी आठ सहित एक बटा तीन परसेंट, यानी एक बटा बारह के मतलब हुआ आठ सहित एक बटा तीन प्रतिशत। आइए एक बटा तेरह है तो एक बटा तेरह हंड्रेड से मल्टीप्लाई क्यों सर, percentage लाना है तो सौ से गुना करना होगा, कर दिए तो आप तेरह, ठीक है, फिर सत्य इक्यानवे और नौ, यानी सात सहित नौ बटा तेरह परसेंट। ध्यान देंगे। आइए चौदह, एक बटा चौदह परसेंट बदलना है तो सौ से गुना, काटेंगे दो से तो सात और दो से पचास, बदलेंगे बटा में सात, सात सत्ते उनचास है एक पचास, सात सत्ते उनचास है एक पचास हो गया, सात सहित एक बटा सात परसेंट। ठीक है, चलिए अब एक बटा पंद्रह है तो एक बटा पंद्रह परसेंट बदलना है तो आप बोलेंगे सौ से मल्टीप्लाई, यहाँ percentage पाँच तिहाई पंद्रह, पाँच से बीस, यानी यहाँ बीस बटा तीन, और बीस बटा तीन को बोलेंगे तीन बटा में है ये है, बीस लाना है तो छत्री अठारह दो छः सही दो बटा तीन परसेंट। चीजों को समझिए, स्पीड बनाना है ना, मैथ कॉम्पिटिटिव का मैथ है तो आपको स्पीड बहुत मायने रखता है, तो धीरे धीरे हम लोग स्पीड को ठीक करेंगे अभी। ओके, चलिए आइए, एक बटा सोलह है तो एक बटा सोलह परसेंट बदलने के लिए कितना से मल्टीप्लाई, सौ से, आज जान गए हम, से चार चौक सोलह, आज चार से पच्चीस, पच्चीस बटा में चार, इसको प्यार से बोलेंगे चार छक चौबीस, यानी छह सहित एक बटा चार परसेंट। आइए एक बटा सत्रह के एक बटा सत्रह गुने में कितना, सौ परसेंट में आ गया, बना के लिखेंगे, नीचे सत्रह है तो सत्रह पचे पचासी, हाँ अब पंद्रह हो गया, यानी पांच सहित पंद्रह बटा सत्रह परसेंट। एक बटा अठारह है तो एक बटा अठारह परसेंट बदलना है तो सौ से प्रतिशत बोलिए, काटेंगे दो से तो नौ और दो से तो पचास, ऊपर पचास नीचा नौ, नौ के नौ छोड़ दीजिए, नौ पचे पैंतालीस तो पाँच, यानी पाँच सहित पाँच बटा नौ परसेंट। एक बटा उन्नीस है तो एक बटा उन्नीस गुने में हंड्रेड प्रतिशत बटा में उन्नीस है, कितना से गुना करें, उन्नीस पचे पंचानवे तो पाँच, यानी पाँच सहित पाँच बटा उन्नीस परसेंट। एक बटा बीस है सर तो एक बटा बीस सौ से मल्टीप्लाई प्रतिशत बीस पचे पाँच परसेंट। आपने ये देखा तो आपको ना सुनिए, अगर आपको मैथ बार बार बोल रहे हैं, अनाउंस कर रहे हैं, तो दो चीज आज सीखिए। एक सिंपल सा चीज कि प्रतिशत को अगर हटाना है ना बुआ तो सौ से डिवाइड करना है, प्रतिशत को अगर हटाना है तो सौ से भाग कर देना है, और प्रतिशत लाना है तो सौ से गुणा करना है। ये चीज समझ गए, अर्थात percentage से हम लोग फ्रैक्शन में बदल लेंगे और फ्रैक्शन से प्रतिशत में बदल लेंगे। और ये एक से लेके एक बटा बीस तक आपको याद होना चाहिए। जैसे हम बोले कि चलो एक बटा बारह का बोलो क्या होगा, तो डायरेक्ट बोलेंगे एक बटा बारह मतलब आठ सहित एक बटा तीन परसेंट।
मतलब इतना स्पीड इतना होना चाहिए कि जल्दी जल्दी काम हो जाए। तो आज इंट्रो क्लास था, आज हम लोग percentage में केवल दो बात सीखे कि फ्रैक्शन को फ्रैक्शन को percentage में कैसे बदलेंगे। तो अगर फ्रैक्शन से percentage लाना है, percentage में बदलना है तो सौ से मल्टीप्लाई करेंगे। आ कहीं percentage को फ्रैक्शन में बदलना है यानी percentage हटाना है तो सौ से डिवाइड करेंगे। ये सिंपल दो चीज देखें, कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस करें और दूसरा एच डब्ल्यू ध्यान से सुनेंगे कि आप घर पे जाके ये सारी बातों को लिखिए, पढ़िए और दो तीन चार बार दोहरा दीजिए। कल के क्लास में आपको मजा आ जाए और स्पीड बन जाए। तो फिर मिलेंगे कल सात बजे, डेली मॉर्निंग में आप सात बजे जुड़ जाइएगा। मैथ का बहुत बड़ा कंसेप्ट आपको ना धीरे धीरे मिल जाएगा, पता भी नहीं चलेगा, एकदम छोटा छोटा चीज और धीरे धीरे क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर कल, बाय बाय।